गुद मॉनिंग स्टुडेंट्स हम लोग इंडियन कॉंस्टिशूशन पढ़ रहा हैं जीके में क्लास एट का तो लास्ट वीडियो हमने सेवेन पॉइंट्स तक पढ़ लिया था अब आगे हम देखते हैं आवर कॉंस्टिशूशन मेकर टूझ इंडियन कोंस्टिशूशन फ्रम वेरियस अबर कॉंस्टिशूशन बन रहा था तौल हमेरी जो सारे इंस्पीरेशन वह अदर जो constitution साथ दूसरे दूसरे देशों के जो सम्मिधान थे उनसे बहुत inspiration लिया और उनके अंदर जो जो अच्छी चीजे थी उसको अपने अंदर शामिल कर लिया था इसलिए हमारे जो ऑफ constitution को bag of borrowing भी कहा जाता है the concept of five-year plan यहने एफ by P was taken from the former USSR USSR जो है जिसको सोवियत संग भी कहा जाता था ठीक है union of Soviet socialist republics USSR का full form होता है and the directive principle social economy rights were taken from Ireland जो five-year plan है वो कहां से सोवियत संग से लिया गया था और जो directive principle है जिसको social और economic rights है यानि समाजी को आर्थिक जो अधिकार है वो किस से लिया गया है Ireland से लिया गया है ठीक है the ideals of liberty equality and fraternity in the our primble have been taken from the french revolution यानि french revolution से ये सारी चीज़े लिए गई है आपको liberty का idea equality का fraternity का जो है हमारे जो प्रिंबल में जो डाला गया है यानि हमेरे सम्मिदान की जो देशिका में डाला गया है वो प्रस्तावना में वो हमारे कहां से आया है french revolution से जिसको french motto भी कहा जाता है ठीक है न जिसको क्या कहता है french motto the primble to our constitution was inspired by the primble to the constitution of the united state of america जो हमारा primble है वो कहां से मतलब inspired है कहां से लिया गया आपको united states of america के primble से ठीक है inspired which also start with the people जो कहां से start होता है with the people यानि कि हम भारत के लोग से शुरू होता है ठीक है the fundamental right recognized by our constitution the fundamental rights recognized by our constitution have also been adopted from american constitution जो हमारा fundamental rights जो है वो कहां से लिया गया है आपको american यानि america से लिया गया है ठीक है the Indian constitution recognize nine fundamental rights as the basic human rights of all its citizens यानि कि जो 9 fundamental rights है जो कि Indian constitution में रखा गया है जो कि basic human rights है और इसके सारे citizens के लिए ये अप्लाई होता है interestingly in the beginning the right to property was also one of the fundamental rights यानि कि सुरू में जो है property का अधिकार जो है right to property यानि कि प्रोपर्टी रखने का या धन संग्रा करने का या कहा है या जो भी कहा है वो अधिकार था fundamental rights के अंदर था हमारे the article 31 of our constitution said that जो article 31 है हमारे संभीधान का वो कहता है no person shall be deprived of his properties saved by authority of law however the 44th amendment in 1978 deleted it यानि कहा जाता है कि हर व्यक्ति के पास जोता है वो अपना संपत्ति का अधिकार होगा है कोई भी कानून के तरफ पर उसको उसे वन्चित नहीं किया जा सकता है कानून के तरफ से लेकिन इसको कब हटा दिया गया आपको जो 44th amendment था यान 44th जो संसोधन था जो कब हुआ था 1978 में उसको delete कर दिया गया यानि कि अप property का जो अधिकार जो है आपको आपको fundamental rights में नहीं आता है the Indian constitution has also been held one of the world biggest world best constitutions because it 67 year of its adoption it has been amended only 101 यानि कि 101 times till 1 July 2017 जो इंडियन constitution जो है वो दुनिया भर के जीतने भी constitution जीतने भी संभीधान हो सब्सक्राइब माना जाता है क्योंकि 2007 तक की बात हो रही है संसर सालों में सिर्फ 101 बार ही इसके अंदर संसोधन हो पाया है यानि यह बहुत ही अच्छा शंभीधान है दुनिया का बेस्ट संभीधानों में से एक है और जब इसको बनाया गया था उसी टेम में बाकिछ सारी चीजों का ध्यान रखा गया था अधा